आप सभी का आपके अपने चैनल Ranjan study centre पर स्वागत है। आज का ये वीडियो अपडेट मैं पॉलिटिकल साइंस को लेकर लाया हूँ, क्योंकि कल आप सभी पॉलिटिकल साइंस का एग्जाम है, तो इसमें एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि आठ नंबर के लॉन्ग क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है। भारत के किसी एक राज्य के मुख्यमंत्री के अधिकार और स्थिति का वर्णन करें, या फिर क्वेश्चन घुमा के पूछेगा मुख्यमंत्री के कार्य और शक्तियों का वर्णन करें, तो एक सीएम का। तो देखिए, सबसे पहले हमारे चैनल पे सभी वीडियो अपलोड हैं, सभी लॉन्ग क्वेश्चन का, एमसीक्यू एसएक्यू का, जाकर देखिएगा। आप ही सभी के लिए ये चैनल बनाया गया है और इतना सारा कंटेंट क्लास ट्वेल्थ का अवेलेबल कराया जा रहा है। तो चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिएगा, क्योंकि वेस्ट बंगाल के हिंदी का एकमात्र ऐसा चैनल है जिसमें ट्वेल्थ के सभी कंटेंट उपलब्ध हैं। साथ ही साथ आपको हायर एजुकेशन की भी तैयारी, चाहे आप कॉलेज में पढ़ेंगे या आगे जो भी करना होगा उसके लिए भी गाइडेंस मिलेगा और उसकी भी तैयारी हमारे चैनल के द्वारा कराई जाएगी। तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा आप सभी। देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर जानेंगे। मुख्यमंत्री हेडिंग दीजिएगा, उसके बाद आपको मुख्यमंत्री के बारे में जो भी पता होगा वो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दीजिएगा। भारत के हर राज्य में एक मुख्यमंत्री होता है जो राज्य का संचालन और नियंत्रण करता है। भारतीय संविधान के द्वारा भारत के हर राज्य के लिए एक मुख्यमंत्री रखने की बात कही गई है, जिनका कार्यकाल पाँच वर्षों का होगा और ये विधानसभा के बहुमत दल के नेता होते हैं। स्थिति, स्थिति में लिखिएगा, मुख्यमंत्री राज्य का वास्तविक और राजनीतिक प्रधान होता है। राज्य में मुख्यमंत्री का वही स्थान है जो केंद्र में प्रधानमंत्री का होता है। नियुक्ति, मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्य के राज्यपाल के द्वारा की जाती है, वही मुख्यमंत्री को शपथ दिलाते हैं। इतना तो इंट्रोडक्शन के तौर पे आप लिखिएगा, परिचय के तौर पे। अब बात करेंगे कार्य और शक्तियां। कार्य और शक्तियां हेडिंग देके लिखिएगा। भारतीय संविधान द्वारा मुख्यमंत्री को अपने राज्य को चलाने के लिए अनेक कार्य और शक्तियां दी गई हैं, जिनमें कुछ निम्नलिखित हैं। पहला, विधानसभा का नेता। मुख्यमंत्री विधानसभा के बहुमत दल के नेता होते हैं, क्योंकि वो बहुमत दल के नेता होते हैं, वे ही सदन की बैठक को बुलाते हैं और वे ही सदन के एक नेता के रूप में चलाते हैं। दूसरा, मंत्रिमंडल का निर्माण करना। मुख्यमंत्री ही मंत्रिमंडल का निर्माण करते हैं एवं मंत्रियों के बीच विभागों को बांटते हैं। ये मंत्रिमंडल की जब कभी भी बैठक होती है तो उसकी अध्यक्षता मुख्यमंत्री ही करते हैं। सलाहकार के रूप में मुख्यमंत्री एक सलाहकार, एडवाइजर के रूप में काम करते हैं। जरूरत पड़ने पर वे समय-समय पर राज्यपाल एवं मंत्रिमंडल को सलाह देते हैं। अगला हेडिंग, नियुक्ति संबंधी कार्य।
मुख्यमंत्री राज्य के बड़े अधिकारियों की नियुक्ति में प्रमुख भूमिका निभाते हैं। पीएससी के अध्यक्ष यानी राज्य राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष, राज्य के महाधिवक्ता आदि की नियुक्ति राज्यपाल की मदद से मुख्यमंत्री की सलाह से ही राज्यपाल करते हैं। अगला है सरकार का प्रमुख प्रवक्ता। मुख्यमंत्री राज्य सरकार के प्रमुख प्रवक्ता होते हैं। वे विधानसभा में सरकार के ऊपर पूछे गए सभी सवालों का जवाब भी देते हैं। इसके अलावा हेडिंग में अन्य शक्तियां भी लिख सकते हैं। इन सभी शक्तियों या कार्यों के अलावा भी संविधान द्वारा मुख्यमंत्री को अनेक कार्य एवं शक्तियां दी गई हैं, जिनका उपयोग वे जरूरत पड़ने पर करते हैं। एक हेडिंग ये भी जोड़ सकते हैं, राज्य में विकास करने की शक्ति, यानी अपने राज्य में कितना विकास होगा, डेवलपमेंट होगा, ये मुख्यमंत्री के पास ही इसका अधिकार होता है और मुख्यमंत्री ही अपना राज्य का जिस तरह चाहे वैसा विकास कर सकते हैं। तो देखिए, एक क्वेश्चन आपका आएगा, वो मुख्यमंत्री या राष्ट्रपति, देखिए दोनों में ऑप्शन में रहेगा, लिखना कोई एक ही पड़ेगा आपको। तो मुख्यमंत्री और राष्ट्रपति दोनों इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में मैंने मुख्यमंत्री के बारे में चर्चा की, अगले वीडियो में राष्ट्रपति के बारे में आपको सारा डिटेल मिल जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह करके एक एक करके सभी लॉन्ग क्वेश्चन आप तैयार कर लीजिए। मैं एक वीडियो के द्वारा आपको केवल पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, जिनमें से आपको पांच जरूर देखने को एग्जाम में मिलेगा। तो वो भी वीडियो देखिएगा जिनमें केवल पांच इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन होगा, वहीं से चालीस नंबर आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। और चैनल पर उपलब्ध सारे वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। पॉलिटिकल साइंस का एग्जाम में हंड्रेड परसेंट कॉमन रहेगा, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए, चैनल पर जुड़ने के लिए आपका धन्यवाद।